इनकम टैक्स के विद्यार्थियों, आज मैं आप लोगों को house property में क्वेश्चन नंबर नाइन करवा रहा हूँ पटेल चौधरी वाली बुक का, जो M G S U Maharaja Ganga Singh university में 2012 में एंड कोटा यूनिवर्सिटी में 2015 में आया हुआ है। अब अगले दो तीन दिन जो क्वेश्चन करेंगे अपन, वो एग्ज़ाम्स के आए हुए क्वेश्चन करेंगे, ताकि आप लोगों को ये पता लग जाए कि परीक्षाओं में किस स्तर के सवाल आते हैं। लेकिन इससे पहले मेरा कहना ये है कि आप लोग इसकी थ्योरी ढंग से पढ़ लें और इसके उदाहरण जो भी दे रखे हैं उनको एक को भी नहीं छोड़ें, सबको कर लें। और किसी भी तरह की दिक्कत हो तो आप लोग मेरे को अवगत करवा सकते हैं। तो अब अपन शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन। मैं एक बार पढ़ के इसका एक खुलासा करता हूँ और फिर उसके बाद में अपन करेंगे। क्वेश्चन नंबर नाइन, श्री श्याम चार मकानों के स्वामी हैं, जिनका नगरपालिका मूल्य क्रमशः पच्चीस हज़ार रुपये, बत्तीस हज़ार रुपये, ट्वेंटी फोर थाउजेंड तथा सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़ है। इन मकानों के नगरपालिका मूल्य पर दस परसेंट नगरपालिका कर चुकाए गए हैं। प्रश्न में लिखा हुआ है दस परसेंट नगर पालिका कर चुकाए गए हैं। और आप लोग जानते हैं कि नगर पालिका करों को तभी घटाएँगे अपन वार्षिक मूल्य में से जब ये चुका दिए जाते हैं, भले ही वो गत वर्ष के हों या उससे पूर्व वर्षों के हो, वो मकान मालिक के द्वारा चुकाए जाएँ। तो ये बात आप लोगों को याद होगी। मैंने पुनः आप लोगों को एक बार इसको बताने का प्रयास किया है। वे पहले मकान में स्वयं रहते हैं, खुद रहता है पहले मकान में, चार मकान है, पहले में खुद रहता है तथा दूसरा मकान उन्होंने अपने व्यापार के हित में कर्मचारी को रहने के लिए दो हज़ार रुपये प्रति माह के किराए पर दिया हुआ। दूसरा मकान वो अपने व्यापार के हित में, और व्यापार में कोई कर्मचारी काम करता है उसको रहने के लिए दे रखा है, जिसका किराया वो दो हज़ार रुपये प्रति माह लेता है। तो इसका भी क्या व्यवहार करना है, किस तरह से करेंगे, वो अगर आप लोगों ने थ्योरी पढ़ रखी है या मेरा बताया हुआ ध्यान से सुन रखा है तो उसका तुरंत निर्णय ले सकते हैं कि इस मकान का के आय के संबंध में यहाँ कोई लेखा नहीं होगा, क्योंकि ये मकान व्यापार और पेशे में काम में आ रहा है। तो इसलिए व्यापार और पेशा जो शीर्षक है या हेड है, व्यापार और पेशा, इनकम फ्रॉम बिजनेस और प्रोफेशन, उसी हेड में इसको दिखाया जाएगा। इसको मकान संपत्ति से आय शीर्षक में नहीं दिखाएँगे, तो इसका यहाँ कुछ नहीं होगा, ये वर्किंग नोट लगा देंगे। ठीक है, आगे चलते हैं। वे तीसरे मकान के वन बाई थ्री भाग का उपयोग भी स्वयं के निवास हेतु करते हैं। तीसरा मकान है, उसका वन थर्ड भाग तो वो स्वयं के काम में लेते हैं और शेष भाग में उसके माता पिता रहते हैं, टू थर्ड में उसके मदर फादर रहते हैं। तो ये इस लाइन को भी क्लियर करते चलें, अपन हर एक पॉइंट को क्लियर करते हुए चलें ताकि प्रश्न करने में उस टाइम दिक्कत नहीं आएगी। आपको ये पता है कि आजकल मकान मालिक अपने स्वयं के रहने के लिए दो मकान काम में ले सकता है, और अगर वो अपने रहने के लिए दो मकान काम में लेता है और अन्य कोई उपयोग नहीं करता है तो उनका annual value will be nil. तो एक मकान पहले मकान में स्वयं रहता है और तीसरे मकान के कुछ भाग में भी स्वयं रहता है और कुछ भाग में उसके माता पिता रहते हैं, और माता पिता के बारे में कुछ नहीं कहा गया तो माता पिता उसके ऊपर डिपेंडेंट हैं, उसके साथ में रहते हैं, इसलिए ये मकान पूरा का पूरा उसी के काम में आता है। एक बटा तीन वो खुद रहता है, दो बटा तीन में उसके मदर फादर रहते हैं, जो वो भी उसी के काम का माना जाता है। तो दो मकान तो इसके इस तरह के हो गए जो स्वयं के निवास के लिए काम में लिए जाते हैं, इसलिए इनका एनुअल वैल्यू तो नील होगा। फिर छूट देने की बात आती है, कितनी छूट दे सकते हैं अपन इंटरेस्ट के संबंध में और रीपेमेंट ऑफ लोन के संबंध में। तो इस मकान की मरम्मत हेतु लिए गए ऋण पर बत्तीस हज़ार रुपये का ब्याज प्रतिवर्ष दे है। ये जो तीसरा मकान है इसके लिए मरम्मत के लिए loan for repairs of the house के लिए उसने रिपेयर्स के लिए लोन लिया और जिसके ऊपर हर साल बत्तीस हज़ार रुपये का ब्याज उसको चुकाना पड़ता है, जो देय है। तो ब्याज की छूट अपन देय के आधार पर दे देते हैं, चाहे उसका भुगतान किया गया हो या न किया गया हो। लेकिन ये ध्यान में रखने, रखना पड़ेगा कि इंटरेस्ट की अधिकतम छूट कितनी दी जाए। तो इस संबंध में रिपेयर्स के लिए अधिकतम छूट की राशि दे रखी है थर्टी थाउजेंड, तो थर्टी थाउजेंड इस पर छूट देंगे और इसकी वजह से अगर माइनस में भी आई जाती है तो जाएगी, अन्य शीर्षकों से उसकी पूर्ति कर ली जाएगी।
ऋण की राशि का भुगतान अभी तक नहीं किया गया है, लोन का पेमेंट अभी नहीं हुआ, इसका मतलब ब्याज चुकाना पड़ रहा है, ठीक है। फिर उसके बाद में आता है चौथा मकान। चौथा मकान पाँच हज़ार पाँच सौ रुपये प्रति माह किराए पर दिया हुआ है। चौथा मकान है वो किराए पर दिया हुआ है और चौथा जो मकान है उसका नगर पालिका मूल्यांकन अपने को दे रखा है साठ हज़ार और ये किराए पर दिया हुआ है पाँच हज़ार पाँच सौ। तो पाँच हज़ार पाँच सौ को अगर बारह से मल्टीप्लाई करते हैं अपन तो ये छियासठ हज़ार आते हैं। छियासठ हज़ार रुपये एनुअल किराए पर दिया हुआ है, जबकि नगर पालिका मूल्यांकन साठ हज़ार है। तो इन दोनों में से जो अधिक होता है उसको अपना आधार मानते हैं। तो दोनों में से अधिक है छियासठ हज़ार। तो बाद में जब एनुअल वैल्यू की गणना करेंगे तो उस टाइम ये बात ध्यान में रखते चलेंगे अपन। इस मकान को यानी चौथे मकान को क्रय करने के संबंध में उन्होंने जापान में रहने वाले एक अनिवासी भारतीय करदाता से ऋण लिया। चौथे मकान को क्रय करने के संबंध में, मकान को खरीदने के संबंध में उन्होंने एक जापान में रहने वाला अनिवासी भारतीय है उससे लोन ले लिया, अनिवासी नॉन रेजिडेंट। गत वर्ष में इस ऋण पर दस हज़ार रुपये ब्याज के दे थे। इंटरेस्ट ड्यू गत वर्ष में था दस हज़ार, जिसमें उद्गम स्थान पर कर काट कर शेष राशि चुका दी गई। आप लोगों को थ्योरी में ये बताया गया था कि अगर भारत के बाहर ब्याज का भुगतान किया जाता है तो उद्गम स्थान पर कर की कटौती हो जानी चाहिए। अगर कटौती होती है तो निर्धारित सीमा तक ब्याज की छूट देने में अपने कोई आपत्ति नहीं है। और यहाँ पर ये बताई दिया कि वो अनिवासी है, इसका मतलब भारत से बाहर रहता है और उसको ब्याज का भुगतान दस हज़ार रुपये किया, लेकिन टीडीएस काट लिया, टैक्स डिडक्टेड एट सोर्स, उद्गम स्थान पर कर काट लिया काट लिया तो ये शर्तों की पूरी, शर्तों को पूरा करता है, इसलिए इस ब्याज की छूट दे देंगे दस हज़ार की, क्योंकि अधिकतम लिमिट है वो दे रखी है तीस हज़ार रुपये जो रिपेयर्स के संबंध में है। और ये तो मकान को क्रय करने के संबंध में, मकान को क्रय करने के संबंध में लोन लिया गया है, इसलिए इसकी छूट तो वर्तमान में दो लाख रुपए तक होती है, तो यहाँ भी अपने को दिक्कत नहीं आएगी। ये सूचनाएँ। फिर एक सूचना नीचे और दे रखी है, दूसरा और चौथा मकान दो माह खाली रहा।
दूसरा मकान और चौथा मकान। दूसरे मकान का मतलब अपने व्यापार के लिए हित में कर्मचारी को दे रखा है, तो उसकी आय तो वैसे ही अपन यहाँ शामिल नहीं करते हैं, तो उसका तो कोई किसी तरह का यहाँ लेखा करने का सवाल ही नहीं है। दूसरा मकान खाली रहता है तो रहे। एवं चौथा मकान दो माह खाली रहा। अब चौथे मकान है वो किराए पर उठा हुआ है पचपन सौ रुपये पर मंथ के हिसाब से, और दो महीने का किराया होता है उसका फिर ग्यारह हज़ार रुपये। पचपन सौ को दो से मल्टीप्लाई करें तो वो दो महीने खाली रहा, एक महीने का किराया होता है उसका पचपन सौ, तो ग्यारह हज़ार रुपये मकान खाली रहने के संबंध में अपन छूट देंगे जब एनुअल वैल्यू की कर योग्य आय और एनुअल वैल्यू की गणना करेंगे उस टाइम। तो ये इस प्रश्न का इस तरह से एक एक लाइन को मैंने आप लोगों को क्लियर किया। उसके बाद में फिर अपन इसको करने की शुरुआत करते हैं। करने के लिए सबसे पहले इन्होंने जो पूछा है उसका हेडिंग लगाना है अपने को, और इन्होंने पूछा मकान संपत्ति से कर योग्य आय, तो मकान संपत्ति से कर योग्य आय का आप एक हेडिंग लगा देंगे। जो हेडिंग हुआ computation of taxable income from house property, computation of taxable income from house property for the assessment year, या शॉर्ट में लिख दें for the A Y, A capital and Y capital, assessment year 2020-21, ये हेडिंग आपने लगा दिया। अब उसके बाद में तीन जो मक, चौथा मकान तो व्यापार में काम में आता है, तो उसके तो अपन कॉलम ही नहीं बनाने हैं अपने को। तीन मकानों के कॉलम बनाते हैं अपन। तीन में पहला हाउस जो सेल्फ ऑक्यूपाइड है, कॉपी के पन्ने के आप राइट साइड में तीन कॉलम बनाने जा रहे हैं और तीनों कॉलम रुपए के होंगे, और रुपए से ऊपर अपन लिख लें फर्स्ट हाउस सेल्फ ऑक्यूपाइड, यानी पहला जो मकान है वो स्वयं के रहने के काम में आ रहा है। फिर उसके बाद में तीसरा मकान, तीसरा भी सेल्फ ऑक्यूपाइड है, तो आपने लिखा थर्ड हाउस सेल्फ ऑक्यूपाइड, ये लिख दिया, उसके नीचे रुपीज लिख दिए और एक कॉलम बना लिया अपन ने। और फिर चौथा हाउस, फर्स्ट हाउस का कॉलम बन गया, थर्ड हाउस का बन गया, एंड लास्ट में फोर्थ हाउस। और फोर्थ हाउस का कॉलम बनाया अपन ने, कॉलम के ऊपर लिख दिया फोर्थ, फोर्थ हाउस और उसके नीचे लिखा let out, L E T O U T, let out money किराए पर दिया हुआ है, और फिर नीचे रुपीज लिख दिए आर एस।
इस तरह से ये एक परफॉर्मे की ड्राफ्टिंग हो गई, कोई विशेष बात नहीं है। एक हेडिंग लगाया और तीन रुपए के कॉलम है और रुपए के कॉलमों से ऊपर मकान किस संबंध में काम में आ रहा है वो लिख दिया, फर्स्ट हाउस लिख दिया self occupied, third house self occupied and fourth house let out. अब उसके बाद में अपन चरणबद्ध रूप से जो अपने चार चरण हैं वो दिखाएंगे और करने की शुरुआत करते हैं। अपने पास में लेफ्ट साइड में पर्टिकुलर्स के लिए जगह बची हुई है, उसमें अपन ने लिखा computation of G A V, capital G and capital A and capital V, gross annual value. Gross annual value की गणना करते हैं और उसमें चार चरण होते हैं। तो पहला चरण दिखाते हैं अपन। पहला चरण होता है प्रत्याशित किराया, प्रत्याशित एक्सपेक्टेड रेंट। एक्सपेक्टेड रेंट में सबसे पहले स्टेप फर्स्ट लिखा अपन ने, स्टेप फर्स्ट। स्टेप फर्स्ट में नगर पालिका मूल्यांकन दिखाएंगे अपन, म्यूनिसिपल वैल्यूएशन साठ हज़ार। और चूंकि अपन जो अधिक होता है उसको काम में लेते हैं, दूसरा, दूसरी सूचना अपने पास में उचित किराए की नहीं है। अगर होती तो इस दोनों में जो अधिक होता उसको लेते, लेकिन दूसरी सूचना ही नहीं है तो अपन ने केवल लिख दिया म्यूनिसिपल वैल्यूएशन और स्टेप फर्स्ट कंप्लीट हो गया। स्टेप फर्स्ट कंप्लीट हो गया मकान फोर्थ का। First house and third house दोनों सेल्फ ऑक्यूपाइड हैं, इसलिए इनके लिए लिखने की ज़रूरत नहीं है। सेल्फ ऑक्यूपाइड हाउस है उसका एनुअल वैल्यू नील होगा और एनुअल वैल्यू में से ब्याज के संबंध में छूट देनी है और उसकी वजह से आय अगर माइनस में भी जाती है तो जाएगी। तो अभी फ़िलहाल अपन हाउस फर्स्ट और थर्ड के कॉलम में कुछ नहीं कर रहे हैं, केवल फोर्थ मकान है उसके कॉलम में लास्ट वाले में अपन ने लिख दिया म्यूनिसिपल वैल्यूएशन साठ हज़ार, स्टेप फर्स्ट हो गया। फिर स्टेप सेकंड आता है। स्टेप सेकंड आता है कि मकान के संबंध में रेंट रिसीव्ड और रिसीवेबल, पूरे साल अगर ये किराए पर रहता है तो रेंट रिसीवेबल और वो है पाँच हज़ार पाँच सौ को मल्टीप्लाई किया अपन ने बारह से तो छियासठ हज़ार हो गया। अब लास्ट के कॉलम में फोर्थ हाउस के कॉलम में आपके पास में दो फिगर आ गए, एक साठ हज़ार आ गया, एक छियासठ हज़ार आ गया। इसके नीचे आपने एक लाइन खींच दी और स्टेप थर्ड में आते हैं। स्टेप थर्ड कहता है हायर फिगर, फर्स्ट और सेकंड स्टेप का जो भी हायर फिगर है उसको लेंगे अपन। तो अपन ने लिखा step third, the higher figure between step first and second is taken base for computation of gross annual value. Gross annual value की गणना करने के लिए फ़र्स्ट और सेकंड स्टेप में जो अधिक है उसको आधार माना अपन ने स्टेप थर्ड में। तो स्टेप थर्ड के सामने लिख दिया अपन ने छियासठ हज़ार छियासठ हज़ार। और फिर स्टेप फोर्थ ये कहता है कि अगर मकान खाली रहता है, मकान अगर खाली रहता है तो इसमें से आपको छूट देनी है मकान खाली रहने के संबंध में। और ये मकान खाली रहा दो महीने और दो महीने का किराया होता है ग्यारह हज़ार रुपये। तो स्टेप फोर्थ में आप दिखाएँगे, स्टेप फोर्थ लिखा और फिर लिख देंगे rent for vacancy period, rent for vacancy period is deducted, ये घटाया गया है फ्रॉम the base value. और बेस वैल्यू है अपना छियासठ हज़ार, दोनों में से जो अधिक था वो, तो छियासठ हज़ार में से ग्यारह हज़ार घटा दिए। लास्ट के कॉलम के फिगर चल रहे हैं, पहले और दूसरे कॉलम में कोई फिगर नहीं आ रहा है। छियासठ में से ग्यारह हज़ार घटा दिए तो ये राशि आई पचपन हज़ार, जिसको अपन ने कह दिया ग्रॉस एनुअल वैल्यू। ये ग्रॉस एनुअल वैल्यू आ गया। ग्रॉस एनुअल वैल्यू पचपन हज़ार लास्ट का, और हाउस फर्स्ट और हाउस सेकंड का ग्रॉस एनुअल वैल्यू में आप लिख दें nil nil, N I L N I L. पहले कॉलम में ग्रॉस एनुअल वैल्यू नील, दूसरे में ग्रॉस एनुअल वैल्यू नील और तीसरे में लिख दिया पचपन हज़ार। ये निकाल दिया अपन ने ग्रॉस एनुअल वैल्यू। आप लोग जानते हैं ग्रॉस एनुअल वैल्यू के बाद में नगर पालिका कर घटाए जाते हैं, तो अब अपन कर रहे हैं नगर पालिका करों के घटाने के संबंध में व्यवहार। तो less municipal taxes paid, municipal taxes paid और वो लास्ट वाला मकान है उसके संबंध में नगर पालिका कर चुकाए गए हैं नगर पालिका मूल्यांकन के दस परसेंट, तो दस परसेंट होते हैं छः हज़ार। तो छः हज़ार रुपये अब अपने को घटाने हैं किसमें से, ग्रॉस एनुअल वैल्यू में से, पचपन में से छः हज़ार घटा दिए। लेकिन इससे पहले पहला मकान और तीसरा मकान, इनके संबंध में नगर पालिका कर नहीं घटाए जाएँगे क्योंकि इनका ग्रॉस एनुअल वैल्यू नील मान लिया गया है। जब ग्रॉस एनुअल वैल्यू नील मान लिया गया है तो नगर पालिका कर नहीं घटाएँगे, नगर पालिका करों की वजह से मकान की आय माइनस में नहीं जाने देंगे। ये बात आपने आप ध्यान में रखनी है। तो नगर पालिका कर फर्स्ट हाउस और थर्ड हाउस के नहीं घटाए जाएँगे, जबकि चौथे मकान जो किराए पर दिया हुआ है उसके घटा दिए जाएँगे। अब वो घटा दिए तो आपके पास में अब सारा एनुअल वैल्यू आ गया। आप लिखेंगे एनुअल वैल्यू, हाउस फर्स्ट का नील, सेकंड का नील और थर्ड का आ गया फोर्टी नाइन थाउज़ेंड ये एनुअल वैल्यू आ गए आपके। अब एनुअल वैल्यू के बाद में अपने को टैक्सेबल इनकम चाहिए तो टैक्सेबल इनकम तक पहुँचने के लिए आपको स्टैंडर्ड डिडक्शन की छूट देनी होती है, वो देंगे, और इंटरेस्ट ऑन लोन की छूट देनी होती है, वो देंगे। और उनकी वजह से अगर आय माइनस में जाती है तो जाएगी। लेकिन आपको ध्यान ये रखना है कि स्टैंडर्ड डिडक्शन की छूट जो स्वयं के रहने के मकान हैं जिनका एनुअल वैल्यू अपन ने नील मान लिया है, उसमें से स्टैंडर्ड डिडक्शन की छूट नहीं मिलेगी। इसका मतलब ये हुआ कि स्टैंडर्ड डिडक्शन की छूट केवल मिल रही है चौथे मकान में, तो और वो मिलती है एनुअल वैल्यू का थर्टी परसेंट। चौथे मकान का एनुअल वैल्यू अपन ने फोर्टी नाइन थाउजेंड निकाल लिया, फोर्टी नाइन थाउजेंड का थर्टी परसेंट करेंगे आप तो ये राशि आती है चौदह हज़ार सात सौ। चौथे मकान यानी तीसरे कॉलम में उनचास हज़ार में से स्टैंडर्ड डिडक्शन की छूट जो थर्टी परसेंट होती है एनुअल वैल्यू की, वो आई चौदह हज़ार सात सौ, वो घटा दो तो अपन लिखेंगे less standard deduction. Standard deduction पहले मकान में नहीं दे रहे हैं, दूसरे मकान में भी नहीं दे रहे हैं, और तीसरे मकान में अपन दे रहे हैं चौदह हज़ार सात सौ स्टैंडर्ड डिडक्शन। और फिर उसके बाद में अब देना है अपने को interest on loan. Interest on loan की राशि की छूट अपन दे रहे हैं अधिकतम रिपेयर्स के लिए तीस हज़ार रुपये। तो पहले मकान में कोई छूट नहीं मिलने वाली है क्योंकि लोन का मामला नहीं है, जबकि थर्ड हाउस के लिए इंटरेस्ट ऑन लोन जो राशि दे रखी है इंटरेस्ट ऑन लोन की, वो इंटरेस्ट ऑन लोन की राशि दे रखी है इन्होंने बत्तीस हज़ार रुपये मकान की मरम्मत के संबंध में, लेकिन छूट अधिकतम मिल सकती है तीस हज़ार की। तो अपन दे रहे हैं इंटरेस्ट ऑन लोन, पहले मकान के संबंध में कोई छूट नहीं है, नील, और दूसरे मकान में दे रहे हैं तीस हज़ार रुपये की छूट। तो दूसरे मकान के कॉलम में लिख दिया तीस हज़ार, रुपीज़ के कॉलम में लिख दिया तीस हज़ार। और इसी तरह फिर चौथे मकान जो भारत से बाहर ब्याज चुकाया दस हज़ार, उसकी भी छूट दी जा रही है क्योंकि अधिकतम लिमिट से कम है तो इसकी छूट दे देंगे, दस हज़ार की ये छूट दे दी। तो इस तरह से चौथे हाउस के संबंध में दो छूटें हैं, स्टैंडर्ड डिडक्शन की छूट और लोन की छूट। स्टैंडर्ड डिडक्शन चौदह हज़ार सात सौ, इंटरेस्ट ऑन लोन है दस हज़ार, तो ये चौदह और दस चौबीस हज़ार सात सौ होते हैं। चौबीस हज़ार सात सौ उनचास हज़ार में से घटाते हैं तो ये राशि आती है चौबीस हज़ार तीन सौ। चौथे मकान के संबंध में टैक्सेबल इनकम आती है, आएगी चौबीस हज़ार तीन सौ घटने के बाद में। और फिर एक थर्ड मकान के संबंध में रिपेयर्स की छूट और देनी है, interest on loan for repairs तीस हज़ार। तो वैसे तो उसकी एनुअल वैल्यू नील आ रही है, लेकिन ब्याज की छूट देंगे इंटरेस्ट ऑन लोन। स्वयं के रहने के मकान के संबंध में इंटरेस्ट ऑन लोन चाहे रिपेयर्स के ऊपर हो, चाहे मकान बनवाने या खरीदने के संबंध में हो, उसके ऊपर निर्धारित सीमाओं के अनुसार छूट दी जाएगी। तो तीसरे मकान में अधिकतम छूट दे सकते हैं तीस हज़ार। तो आपने तीसरे मकान के कॉलम में रुपीज़ में लिख दिया इंटरेस्ट ऑन लोन तीस हज़ार, तीस हज़ार की छूट दे रहे हैं। हालांकि इनकम इसकी नील आ रही है और नील में से तीस हज़ार की छूट देंगे तो ये माइनस में जाएगी आय। तो अब लास्ट के कॉलम में अपन दिखा रहे हैं taxable income from different houses, taxable income from different houses. पहले हाउस में टैक्सेबल इनकम नील है, जबकि दूसरे थर्ड हाउस में या दूसरे कॉलम में आ रही है माइनस के तीस हज़ार, माइनस के थर्टी थाउजेंड। और चौथे मकान के संबंध में आ रही है टैक्सेबल इनकम चौबीस हज़ार तीन सौ। तो ये हाउस प्रॉपर्टी की आय हो गई, एक आय माइनस में है और एक आय प्लस में है। कुल मिला के रेट नेट जो रिजल्ट आएगा वो प्रश्न के नीचे आप लिखेंगे taxable income from house property और आप लिखेंगे पहले की नील और दूसरे की माइनस तीस हज़ार और फिर उसके बाद में चौथे की लिख रहे हैं प्लस चौबीस हज़ार तीन सौ। इनको सबको प्लस माइनस का हल जब किया तो नेट रिजल्ट आ रहा है माइनस पाँच हज़ार सात सौ। तो ये है taxable income from house property जो माइनस में चली गई है, मकान संपत्ति की आय माइनस में गई है, जो अन्य शीर्षकों के आय से जिसकी पूर्ति की जाएगी। Thank you.